और अब एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत चर्चा करते हैं असम के प्रसिद्ध धार्मिक स्थल कामाख्या मंदिर की। असम का ये मंदिर इक्यावन शक्ति पीठों में से एक है। देखते हैं असम से खास रिपोर्ट।
भारत दुनिया का ऐसा देश है जहाँ आध्यात्मिक स्थलों की भरमार है। हर साल दुनिया भर से लाखों लोग तपस्या और मोक्ष की तलाश में भारत आते हैं। यह भारत में धार्मिक पर्यटन को बढ़ावा देता है। वर्तमान में धार्मिक पर्यटन तेज़ी से बढ़ता पर्यटन उद्योग बनता जा रहा है। ऐसे में धार्मिक स्थानों का महत्व भी ज़ाहिर है कि लगातार बढ़ रहा है। कामाख्या मंदिर को विश्व के प्रसिद्ध धार्मिक स्थलों में से एक माना जाता है। यह अनूठा मंदिर असम के गुवाहाटी शहर में नीलाचला पहाड़ी के शीर्ष पर स्थित है। मंदिर की भव्यता के दर्शन इसके द्वार पर ही हो जाते हैं, जो पत्थर पर बेहद खूबसूरत नक्काशी की एक मिसाल है। द्वारों पर रंगीन फूलों का शिल्प बरबस ही अपनी ओर आकर्षित करता है। पहाड़ी की चोटी पर बने इस मंदिर का विशाल गुंबद दूर से ही दिखाई देता है। देश और दुनिया में धार्मिक पर्यटन का बड़ा केंद्र होने के कारण गुवाहाटी शहर में पर्यटकों के लिए आवास और संचार समेत सभी सुविधाओं को मुहैया कराया गया है। कामाख्या देवी के दर्शन करने देश के विभिन्न हिस्सों से तो श्रद्धालु आते ही हैं, विदेशों से भी आने वाले पर्यटकों की संख्या अच्छी खासी है।
Uh, I like it. It's a, a new, a new uh, country for me. It's, it's, it's was ist was anderes?
It's very, very exotic, very strange.
It's very exotic. It's very exotic for me.
Uh, for us, it's very, very interesting also.
Yeah.
It's, I think it's very, very, um, there's a spiritualism here. It's very interesting to see the, the pilgrims uh, coming to this place and uh, and um, and worshipping uh, for the part of Yoni, yeah, for uh, the Yoni, Yoni.
कामाख्या मंदिर न सिर्फ़ असम में बल्कि पूरी दुनिया में एक अनूठा तीर्थ स्थान है। देश के इक्यावन शक्तिपीठों में से यह एक शक्तिपीठ है। आध्यात्मिक लोग और संत यहाँ साधना कर शक्ति जगाने के उद्देश्य से भी आते हैं।
सिद्ध पीठों में से एक ये भी पीठ है कामाख्या माँ कामाख्या। यहाँ पूरे देश से आते हैं, सन्यासियों का ज़्यादा है, जो तंत्र साधना या जो भी साधना करना चाहते हैं उसके लिए है। इक्कीस फरवरी को अपने माँ कामाख्या के यहाँ पे पीछे शिव है, शिव मंदिर है जो तीन सौ चौंसठ दिन पानी में डूबा रहता है। खाली शिवरात्रि के दिन ही उसके दर्शन होते हैं पिंडी के। वो परसों इक्कीस फरवरी को दर्शन होंगे।
कालिका पुराण के मुताबिक इस स्थान पर तपस्या कर सती ने भगवान शिव को प्रसन्न किया था। ऐसी मान्यता है कि सती के दाह करने के बाद भगवान शिव ने उसके शव को लेकर तांडव किया था और सती का अंग यहाँ गिरा था। तंत्र साधना का बड़ा केंद्र होने के कारण यहाँ हर साल बड़ी तादाद में लोग आते हैं और देवी को प्रसन्न करने का प्रयास करते हैं। अपनी मनोतियाँ लेकर भी श्रद्धालु कामाख्या के दरबार में हाजिर होते हैं। महाशिवरात्रि और दुर्गा पूजा के अवसर पर यहाँ विशाल मेला भी भरता है।